Hello everyone, welcome back to knowledgeforfuturestudy channel. Rajasthan समसामयिकी नवंबर 2021 अखबार में जो क्वेश्चन आए थे, जो बुलेटिन आई थी, उनको हम डिस्कस करेंगे। मेन मेन हेडिंग को, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे जो कि नवंबर महीने के अखबार में आए थे। ठीक है, तीन नवंबर का, तीन नवंबर का ये न्यूज़पेपर है। उसमें राजस्थान विधानसभा उपचुनाव के परिणाम घोषित हुए थे 2 नवंबर 2021 को। कौन-कौन से दो सीट थी? एक तो बल्लभनगर सीट थी, एक थी धारियावाद सीट। यहाँ पर उपचुनाव हुए थे। एक तो बल्लभनगर सीट, एक थी धारियावाद सीट। इन दोनों पर ही कांग्रेस के प्रत्याशी जीते थे। बल्लभनगर सीट पर जो जीतने वाली थी वो थी प्रीति शक्तावत। नाम आपको जरूर याद रखने हैं, दोनों सीटों के नाम याद रखने हैं, दोनों प्रत्याशी जो जीते हैं उनके नाम याद रखने हैं और दोनों प्रत्याशी जो सेकंड नंबर पर रहे उनके नाम याद रखने हैं आपको। ठीक है, बल्लभनगर से प्रीति शक्तावत जीती थी, कांग्रेस की थी ये। पैंसठ हजार सात सौ तेरह वोट पड़े थे और ये विधायक चुनी गई थी। सेकंड नंबर पर उदयलाल डांगी रहे थे जो कि आरएलपीसी थे। पैंतालीस हजार वोट इनको पड़े थे, सेकंड नंबर पर ये तय रहे थे। तीसरे नंबर पर रणधीर सिंह भींडर थे जनता सेना के, ये तीसरे नंबर पर रहे और भाजपा के हिम्मत सिंह झाला चौथे नंबर पर रहे। धारियावाद से नगराज मीणा कांग्रेस से जीते थे, उनहत्तर हजार वोट इनको पड़े लगभग, विधायक चुने गए थे वहां से। निकटतम प्रतिद्वंदी रहे थे वहां के धाबर चंद्र डामोर जो कि निर्दलीय लड़े थे। ठीक है, तो बल्लभनगर और धारियावाद दोनों से ही कांग्रेस के कार्यकर्ता जीते। बल्लभनगर से प्रीति शक्तावत जो कि पहली महिला विधायक बनी थी वहां से, ये राष्ट्रीय स्तर की खिलाड़ी भी रह चुकी हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन कि प्रीति शक्तावत बल्लभनगर से पहली महिला विधायक बनी हैं। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है बीकानेर टेक्निकल यूनिवर्सिटी नई शिक्षा नीति को लागू करने वाली प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है आपसे कि निम्न में से कौन सी यूनिवर्सिटी नई शिक्षा नीति को लागू करने वाली पहली यूनिवर्सिटी बन गई है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या, Bikaner technical university. Bikaner technical university ने नई शिक्षा नीति आधारित सिलेबस और स्कीम को मंजूरी दे दी है। यहाँ पर बीटेक के सभी आठ सेमेस्टर की क्रेडिट संरचना, प्रथम और द्वितीय सेमेस्टर की नवीनतम योजना, पाठ्यक्रम का अनुदान हुआ है। तीन नए कोर्स खोले गए हैं। कौन-कौन से हैं ये? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डाटा साइंस में बीटेक, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में बीटेक और इंटरनेट ऑफ थिंग्स में बीटेक। ठीक है, तो बीकानेर टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने नई शिक्षा नीति लागू कर दी है। राजस्थान सरकार द्वारा राजस्थान की श्रेष्ठ तीन राजकीय उच्च माध्यमिक व माध्यमिक स्कूलों को पुरस्कृत किया जाएगा।
राज्य स्तर पर छः, दोनों स्तर पर तीन तीन, राज्य स्तर, जिला स्तर और ब्लॉक स्तर। जिला स्तर पर छियासठ और ब्लॉक स्तर पर 301 स्कूलों को पुरस्कृत किया जाएगा। इन स्कूलों को 50 लाख की राशि वितरित की जाएगी। राज्य स्तर पर उच्च माध्यमिक स्कूल में प्रथम को एक लाख रुपए, द्वितीय को पिचहत्तर हज़ार रुपये और तृतीय को पचास हज़ार रुपये दिए जाएँगे। माध्यमिक स्कूल में प्रथम को पचास हज़ार, द्वितीय को चालीस हज़ार और तृतीय को पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाएँगे। ये राज्य स्तर पर दिए जाएँगे। जिला स्तर पर उच्च माध्यमिक में प्रथम को पच्चीस हज़ार, माध्यमिक स्कूल में प्रथम को पच्चीस हज़ार दिए जाएँगे और ब्लॉक स्तर पर दस हज़ार रुपये दिए जाएँगे दोनों को, ठीक है। इसमें ये ग्यारह आधार तय किए गए हैं, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल आपको याद रखना है कि पचास लाख रुपए की राशि वितरित की जाएगी। दुबई एक्सपो में राजस्थान में निवेश के लिए सैंतीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के एम ओ you sign हुए हैं। याद रखना है, केवल ये याद रखना है कि एक्सपो कहाँ पर हुआ था, दुबई में, और राजस्थान के लिए सैंतीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के एम ओ you sign हुए हैं। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जोधपुर में राजस्थान का सबसे बड़ा बस टर्मिनल बनेगा। क्वेश्चन आ सकता है कि राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम आर एस आर टी सी द्वारा जोधपुर में राजस्थान का सबसे बड़ा और आधुनिक बस टर्मिनल बनेगा। इसका शिलान्यास 6 जून 2022 को किया जाएगा। यह बस टर्मिनल पुराने बस स्टैंड की ज़मीन को ही मिलाकर बनाया जाएगा, ठीक है। तो जोधपुर में सबसे बड़ा बस टर्मिनल बनेगा। 18 नवंबर 2021 को जयपुर का दो सौ चौरानवेवां स्थापना दिवस मनाया गया था। जयपुर का स्थापना दिवस 18 नवंबर को मनाया गया। जयपुर शहर की स्थापना 1727 में की थी सवाई जयसिंह ने, सवाई जयसिंह द्वितीय ने, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है कि जयपुर परकोटे को शामिल कब किया गया था यूनेस्को की विश्व विरासत में? तो 6 जुलाई, 6 जुलाई 2019 को, 6 जुलाई 2019 को जयपुर परकोटे को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। अगला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देश का दूसरा वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन पहला कहाँ पर है? पहला है मध्य प्रदेश में, उसका नाम क्या है? रानी कमलापति, जो कि जिसका पहले नाम था हबीबगंज। हबीबगंज के बाद अब, अब नाम बदल गया है, उसका हो गया है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। तो देश का दूसरा world class railway station Jaipur का गांधीनगर बनेगा, ठीक है। नवंबर 2021 में घोषणा हुई है ये। रानी कमलापति रेलवे स्टेशन की तर्ज पर ही ये बनेगा। इसमें लगभग 150 करोड़ रुपए के व्यय होने का अनुमान है। गांधीनगर रेलवे स्टेशन पूरी तरह से महिला स्टाफ द्वारा संचालित है, ये आपको पता ही होगा, पूछा भी गया है काफ़ी बार। गांधीनगर स्टेशन के साथ ही उदयपुर रेलवे स्टेशन को भी विकसित किया जाएगा, ये भी आपको याद रखना है।
भारत के पूर्णतः महिला स्टाफ द्वारा संचालित पाँच रेलवे स्टेशन के नाम देख लो। एक तो है माटुंगा रेलवे स्टेशन, ये मुंबई उपनगर में है। इस स्टेशन का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हुआ था 2018 में। सेकंड महिला स्टाफ द्वारा संचालित है Gandhinagar railway station Jaipur Rajasthan. Third है अजनी रेलवे स्टेशन नागपुर महाराष्ट्र। चौथा है मणिनगर रेलवे स्टेशन अहमदाबाद गुजरात। पांचवा है चंद्रागिरी रेलवे स्टेशन चित्तूर आंध्र प्रदेश। ये पाँच रेलवे स्टेशन हैं जो कि पूर्णतः महिला स्टाफ द्वारा संचालित हैं भारत में। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जयपुर की शकुंतला महावर को कालिदास अवार्ड मिला है। पूछा जा सकता है कि कालिदास अवार्ड निम्न में से किसको मिला है, तो जयपुर की शकुंतला महावर हैं, उनको कालिदास अवार्ड मिला है। अगला पॉइंट है, नीति आयोग के पहले मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के आधार पर राजस्थान के उनतीस पॉइंट चौंसठ प्रतिशत लोग गरीबी में हैं। राजस्थान के कितने लोग गरीबी में हैं? उनतीस पॉइंट चौंसठ प्रतिशत। राजस्थान का देश में आठवां स्थान है गरीबी के मामले में। देश में आठवां स्थान है गरीबी के मामले में राजस्थान में। नीति आयोग की ये रिपोर्ट है। इसके अनुसार देश का सबसे गरीब राज्य बिहार है। यहाँ की इक्यावन पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत आबादी गरीब है। दूसरे पर झारखंड है, जहाँ की बयालीस पॉइंट सोलह प्रतिशत आबादी। तीसरे पर उत्तर प्रदेश है, जहाँ की सैंतीस पॉइंट उन्यासी प्रतिशत आबादी गरीब है। चौथे पर मध्य प्रदेश है और आठवें स्थान पर राजस्थान है। सबसे कम गरीब कहाँ पर है? केरल में। केरल में सबसे कम गरीब है, जहाँ पर जीरो पॉइंट इकहत्तर प्रतिशत लोग ही गरीब हैं। राजस्थान प्रदेश की श्रेणी देख लेते हैं एक बार। पोषण में राजस्थान का स्थान है छठवां, बाल एवं किशोर मृत्यु दर में राजस्थान का स्थान है सातवां, मातृत्व स्वास्थ्य में है नौवां, स्कूलिंग के साल में है छठवां, स्कूल में उपस्थिति में है तृतीय स्थान, खाना बनाने के लिए गैस नहीं में है नौवां, स्वच्छता में है सातवां स्थान, घर में बिजली नहीं होने में है आठवां, संपत्ति में है छठवां स्थान। राजस्थान की दर्शना राठौड़ ने चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, नाम याद रखना है आपको, दर्शना राठौड़। दर्शना राठौड़ इन्होंने चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में सीनियर वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है। Khelo India youth games championship Patiala में चल रही चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। इन्होंने पंजाब की गनीमत सेखों को हराया, गनीमत सेखों को हराया।
भारतीय पुरुष स्क्वॉश टीम के कोच हैं हरिंदर पाल सिंधु। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। भारतीय पुरुष स्क्वॉश टीम के कोच कौन है? हरिंदर पाल संधू। राजस्थान ने रोड नेशनल साइकिलिंग की ओवरऑल चैंपियनशिप जीती है। यह चैंपियनशिप राजस्थान ने 35 वर्ष बाद जीती है। यह साइकिलिंग चैंपियनशिप कुरुक्षेत्र हरियाणा में हुई थी, ठीक है। ओवरऑल चैंपियनशिप हुई थी ये रोड नेशनल साइकिलिंग की, जिसमें राजस्थान ने पहला स्थान हासिल किया है। इस चैंपियनशिप में परमाराम ने अंडर 18 कैटेगरी में 120 किलोमीटर मास स्टार्ट में गोल्ड मेडल जीता। परमाराम को भारत का बेस्ट जूनियर साइकिलिस्ट चुना गया है, याद रखना है आपको। तीन गोल्ड मेडल इन्होंने जीते हैं और इस कारण परमाराम को राजस्थान के हैं ये परमाराम, इनको भारत का बेस्ट जूनियर साइकिलिस्ट चुना गया है। अगला है, जयपुर की गीतिका शर्मा ने राज्य स्तरीय टेबल टेनिस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है। राज्य स्तरीय टेबल टेनिस प्रतियोगिता में जयपुर की गीतिका शर्मा ने स्वर्ण पदक जीता है। राज्यपाल को वाराणसी में परमेष्टि सम्मान मिला। राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। कलराज मिश्र, इनको कौन सा पुरस्कार मिला है? काशी हिंदू विश्वविद्यालय की पंडित दीनदयाल उपाध्याय शोध पीठ ने परमेष्टि सम्मान इनको प्रदान किया है। यह पुरस्कार राज्यपाल को वाराणसी दौरे के दौरान मिला था। तो ये हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आए थे अखबार में, अखबार की जो न्यूज़ थी वो डिस्कस करी थी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।